Hello everyone, yummy food with mummy में आज हम बनाएँगे खीर, गाढ़ी एकदम मलाईदार खीर। उसके लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले चावल को जो है तीन मुट्ठी चावल लिए हैं मैंने और थोड़ा सा और लिया है। ये देखिए दो मुट्ठी, ये तीन मुट्ठी और ये थोड़ा सा थोड़ा सा लेना है हमको। ये देखिए अब इनको हम अच्छी तरीके से आधे घंटे के लिए भिगो देंगे धो के। उसके बाद यहाँ मैंने कुकर में खीर बनानी है तो मैंने कुकर में सबसे पहले घी डाला है। उसके बाद में तीन किलो दूध है जो इस कुकर के अंदर डाल दिया है। गाइस यहाँ हमें ये ध्यान रखना है कि हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर खीर को बनाना है और बिल्कुल पूरे टाइम हमको चलाते रहना है। ये देखिए चावल भीग चुके हैं अच्छी तरीके से। दूध में जैसे ही उबाल आएगा हम इसके अंदर चावल डाल देंगे। ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब यहाँ पे वो जो भीगे हुए चावल है वो इसके अंदर डाल देते हैं और इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। गैस हमें ध्यान रखना है लो फ्लेम पर होनी चाहिए और बस इसको हमें ऐसे लगातार चलाना है जिससे हमारा दूध जो है वो अच्छी तरीके से रिड्यूस होगा। ये देखिए यहाँ पे गर्म पानी लिया है और उसमें 12 से 15 मैंने बादाम डाले हैं, थोड़े मैंने किशमिश डाल दिए हैं और ये अच्छी तरीके से जब भीग जाएँगे उसके बाद हम इसको किसी भी साइज़ में, जिस साइज़ में आपको पसंद हो, काट लेंगे। ये देखिए मैं यहाँ पे इनको लंबा काट रही हूँ। उसके बाद में देखिए हमारी खीर जो है वो धीरे सी आँच पर पकते हुए लगभग गाढ़ी होने लग गई है। तो ये जो ड्राई फ्रूट्स है पहले हम इसके अंदर डाल देते हैं और फिर हम खीर को चलाते रहेंगे। तब तक चलाते रहेंगे जब तक हमारे दूध और चावल जो है वो एक ना हो जाए। अभी तक देखिए चावल अलग दिख रहे हैं तो हमें इसको और पकाना है। यहाँ अब हम क्या करेंगे, पकाते हुए हमें 20 मिनट हो गए हैं तो अब हम इसके अंदर चीनी डाल देते हैं। चीनी गाइस हमें जितने चावल है उससे थोड़ी ज़्यादा लेनी होती है, यानी कि मैंने पौने चार के करीब चावल लिए थे तो यहाँ मैं चार सवा चार मुट्ठी के करीब चीनी डाल रही हूँ। अब मैंने इसमें ये केसर और इलायची का पाउडर डाल दिया है। चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन मेजरमेंट के हिसाब से मैंने यहाँ पे पौन कटोरी जो है वो भर के चीनी डाली है। ये देखिए गाइस हमारी खीर की कंसिस्टेंसी देखिए, ये अच्छी तरीके से रेडी हो चुकी है, खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, इसमें कहीं पता ही नहीं चल रहा है दूध कौन सा है और चावल कौन सा है। तो ऐसी ही खीर जो है वो पंजाबियों के घर में बनती है और मैंने भी वहीं से सीखी है और ये रेसिपी आप लोगों के लिए बनाई है। तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए यूट्यूब चैनल पर जाकर और मेरी इस वीडियो को लाइक करने के बाद में आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। ये देखिए थोड़ा सा गार्निश कर रही हूँ मैं यहाँ पे सर्व करने के बाद में। आप भी चाहें तो कर सकते हैं गार्निश, जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो। ये देखिए मैंने दो पेटल जो होती है गुलाब की उनसे भी थोड़ा सजाया है अपनी खीर को। और ये देखिए गाइस बिल्कुल चम्मच में खाने के लिए रेडी है, आप खाइए। मेरे घर में अभी खीर की इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है इस समय किचन से। और ये देखिए सामने खीर पड़ी है, बिल्कुल ऐसे मन कर रहा है जैसे मैं खा ही लूँ, लेकिन ये मैंने आप लोगों के लिए बनाई है तो फर्स्ट फॉर you. और ये देखिए प्लीज़, thank you.